मैं आपको काम्याब होने का सूत्र दे रहूँ अभी एक जिंदगी भर काम्याब होने का और जिंदगी भर काम्याब रहने का सूत्र सुनना चाहते हो तो बोलो हाँ सबसे आसान रास्ता आगे बढ़ने का 5% 10% जो तुमको ठीक लगे परसंटेज तुमारे हाद में है भगवान को अपना पार्टनर बना ला 5% और 10% परसंटेज इन यूर हैंड्स मेक अप पार्टनर्शिप विद्यम वो अगर पार्टनर हो पार्टनर्शिप कैसे चलेगी सिर्फ कल्पना करो जितना पैसा कमाओ उसका कुछ भाब यह आप की उपर डिसाइड करता है और पार्टनर्शिप हमेशा तब करो जब हमाओं स्मॉल है आप कहते हैं अभी तो कुछ है यह नहीं अभी क्या फाइदा है अभी करने का फाइदा है क्योंकि अभी दिया जा सकता है जब बड़ा होगा तो देने का मन नहीं करें जो लड़का हीरो बन सकता था मंत्री बन सकता था पी-ेम बन सकता था उसको समाज ने एक छोटे से जॉब के लिए मजबूर कर दिया छोटी सोच करके लेकिन अगर पहले दिन से हर समाज का व्यक्ति ये बोलता तो नेता बनेगा तो अभी नेता बनेगा तो हो सकता है कि जो लड़का पचास जार की जॉब में गया 20 साल, 25 साल बाद दोस्तों वो पचास करोड भी महीना कमा सकता जो अमीर पैदा होता है अधिक सदिक यही करेगा कि कभी मोटा हो गया तो पतला हो अपतला हो गया तो मोटा हो जाही गलत उसके बास करने के लिए क्या रहा है अमीर खांदान में पैदा होने वाले लोग दुर्भाब के शाली होते हैं दुर्भाब गह होने का अगर किसी को लगता है कि मैं गरीब खांदान में पैदा हुआ हूँ और मेरे साथ बढ़िया नहीं महाने साला सबसे अच्छा तेरे साथ हुआ है क्योंकि तो गरीद पैदा हुआ है, इस शुर्थ ने तेरे पूम भॉका थी, आपने खांदान को में बनाने के तेरे पास बाखी किसी पास मौका नहीं है लीडर का दिस्ट्रिकों ही अलग होता है, उसके देखने का नजर्या ही अलग है कुछ लोग कमियों को देखके कमियों का रोना रोते हैं, और कुछ लोग कमियों को देखके खुश हो जाते हैं यहां कमी है, अरे जहां कमी है वहाँ तो तेरी जरूरत है दा जहां कमीने वाद तेरी जरूरत क्या अरे अच्छे रोड पे तो बच्चे भी कार चला लेते हैं जब रास्ते खराबाते हैं तब मेंड ड्राइबर आता है कि भाई अब रास्ता खराबारा तो आदा एक्सपर्ड बनना है तो कम्यों से प्रेम खीजिए एक कमाल की बात ये है कि एक आम आदमी इस देश के अंदर सेलिबरेटी से मिलने का जतना क्रेज रखता है और जितनी एक्साइट्मेंट उसको सेलिबरेटी से मिलने के लिए है अगर इससे आदी एक्साइट्मेंट भी वो अपने सबनों के लिए और बिसनस के लिए रख लेता कि धेर रात तक जगने वालों को अक्सर नीद नहीं आती जिनको पढ़ना नहीं होता मैंने अक्सर उन लोगों को पढ़ाई करने के लिए बहाने बनाते देखा है जो बहाने बनाते हैं उसन्दगी में कभी पढ़ना नहीं चाते और जिनको सच में पढ़ना होता है वो कभी बहाने नहीं बनाते हैं कि जिनकी आखों में सपने हैं उनके दिल में हमेशा उमीद होती है वो जिनके दिल में उमीद होती है वो कभी भी अपने वक्त को बरबाद नहीं करते हैं